ये सब में लेंथ सेवेंटी फाइव है, हाइट थर्टी फाइव है एंड विड्थ फिफ्टी फोर है। तो पहले हम लोग लेआउट बनाएंगे। See front view, top view, side view. Front view में हमें ये दिखेगा, बराबर। सो पहले सेवेंटी फाइव बाय थर्टी फाइव का ब्लॉक बनाएंगे। सेवेंटी फाइव डार्क, हाइट थर्टी फाइव, बाद में लेंथ इस साइड ट्वेंटी, then नीचे पाँच चाहिए, यहाँ से ऊपर ट्वेल्व एम एम है जो मैंने दिया नहीं है। Then you go inside by fifteen and you join this. तो फ्रंट व्यू में पहले ये इंक्लाइंड स्लोप के साथ ऐसा दिखेगा। इसके अंदर डॉटेड लाइन भी है। अगर आप यहाँ से देखेंगे तो you can't see, आपको ये ट्रायंगल पोर्शन नहीं दिखेगा। सो वो हमें बनाना है, तो उसके लिए हम लोग पहले वर्टिकल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन बनाएंगे। देखो यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से ऊपर से नीचे आएगी लाइन और यहाँ से हॉरिजॉन्टल, तो ऐसे डॉटेड लाइन बनेगी। उसके बाद और एक डॉटेड लाइन है, जो पीछे जो स्लॉट दिख रहा है, जो गैप जा रहा है नीचे, वो थ्रू एंड थ्रू है। देखो नीचे की तरफ पूरा, ऊपर से नीचे की तरफ है, लेकिन वो हमें फ्रंट व्यू से नहीं दिख रहा, इसलिए हम यहाँ से ट्वेल्व लेके नीचे पूरा नीचे तक बनाएंगे। हमेशा याद रखो जब भी डेप्थ नहीं दिया है हम लोग पूरा बनाएंगे। उसके बाद अभी हम टॉप व्यू बनाएंगे। टॉप व्यू में आपको ये सी वाला पोर्शन दिखेगा, ये दो स्लोप दिखेंगे और नीचे वाला बेस दिखेगा, बराबर। तो पहले हम लोग ऊपर सी वाला बनाए, बाद में दो रेक्टेंगल और बेस। तो सी वाला के लिए पहले आप प्रोजेक्ट करिए, बराबर। इसको डार्क करते हैं, ट्वेंटी, बाद में अंदर twelve, then again fourteen, then again twelve, then again twenty. ये हमारा सी पोर्शन हो गया। उसके बाद ऊपर से देखेंगे तो वो जो रेक्टेंगल है वो फ्लैट दिखेंगे, वो स्ट्रेट हो जाएंगे, बराबर। जैसे आप कोई सीढ़ी देखते हैं ऊपर से तो वो फ्लैट ही दिखती है ना, आपको स्लोप तो फ्रंट व्यू में ही दिखेगा। तो यहाँ पे भी ऊपर से आपको रेक्टेंगल दिखेगा और उसके बाद नीचे का पोर्शन जो पूरा रेक्टेंगल हो जाएगा। तो ये हमें तो ये हमारा टॉप व्यू भी हो गया। अभी इसके बाद साइड व्यू में ये रेक्टेंगल दिखेगा, वापस वो जो स्लोप है वो दिखेंगे और और एक रेक्टेंगल जैसा दिखेगा, बराबर, पीछे का सरफेस। सो पहले हम लोग नीचे वाला बनाएंगे। एक्सटेंड किया हम लोग ने फ्रंट व्यू से, लेंथ हमने सॉरी हाइट हमने फ्रंट व्यू से ली और विड्थ टॉप व्यू से, तो ये रेक्टेंगल बन गया। उसके बाद दो रेक्टेंगल, तो उसको हम लोग ने टॉप व्यू से प्रोजेक्ट किया। हमेशा प्रोजेक्ट कीजिए, वो अच्छा रहेगा। और हाइट फ्रंट व्यू से, तो हमें दो रेक्टेंगल मिल गए।
उसके बाद पूरा सरफेस डार्क होगा, राइट। देखो, और अगर आप ध्यान दें तो यहाँ से हम लोग जब देखेंगे तो वो जो स्लॉट है वो नहीं दिखेगा, जो थ्रू एंड थ्रू है। See what you mean by through and through, जब भी डेप्थ नहीं देते हम अज्यूम करते हैं कि वो पूरा नीचे तक है, तो इसको हम लोग टॉप व्यू से प्रोजेक्ट करेंगे और एक्सटेंड करेंगे। तो ये आप पूरा डॉटेड बना सकते हो। डॉटेड इसलिए बना रहे हैं because जब हम साइड व्यू से देखेंगे वो स्लॉट नहीं दिख रहा। तो ये हो गया हमारा front view, top view, side view.